नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका दोस्तो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं काली मिर्च के छे चमतकारिक उपाई दोस्तो छोटी सी दिखने वाली काली मिर्च नैस सिर्फ हमारे शरीर की बिमारियों को दूर करती है हमें अनेक परकार की बाधाओं को दूर करने में भी काली मिर्च हमारी मदद करती है। दोस्तो जोती शास्त्र में काली मिर्च से संबंदित अनेक उपाई बताए गए हैं जो आपके घर में उपस्तित नाकारात्मक उर्जा को दूर कर साकारात्मक उर्जा प्रदान करती है। या साड़े साती का प्रभाव हो तो उसे काले कपड़े में थोड़ी सी काली मिर्च और कुछ पैसे दान करने चाहिए। इस उपाई से शनी देव का प्रकोप शिग्रही शांत हो जाता है। और ये एक शिद उपाई है। दूसरे नंबर पर है यदि आपका कोई कारिय बंते पैर रखकर बाहर जाएं। परन्तु दोस्तों ध्यान में रखने योग्यबात यह है कि काली मिर्च के उपर पैर रखने के दोरान घर में वापस नए जाएं। इससे आपके द्वारा किये गए उपाई का उल्टा प्रभाव पड़ सकता है। तीसरे नंबर पर यह है कि य उटते वक्त पीछे मुड़कर नए देखें। ऐसा माना जाता है कि इस उपाई से अचानक धन प्राप्ति की योग बनते हैं। दोस्तों चोते नंबर पर है अगर आपके घर में किसी बुरी शक्ति का वास है तो इसे दूर करने के लिए 5 ग्राम हींग, 5 ग्राम काले मिर् तथा दूसरे हिस्यों को शाम के समय घर में जलाएं। ऐसा करीब तीन दिन तक दोहराएं। ऐसा करने से घर में लगी सारी बुरी नजर हट जाती हैं। और घर में वास कर रही बुरी शक्तियां दूर हो जाती है। पाँचवा उपाई। यदि आपके घर में अक्सर कोई एक तीये में रखकर घर के किसी कोने में जलाना है। इससे आपके घर की सारी नाकारात्म गूर्चा नश्ट हो जाएगी। छटा उपाए। दोस्तो यदि आप किसी भी प्रकार से शनी दोस्चे पिडित हैं। भोजन ग्रहन के दोरान अलग से नमक मिर्च ने डाले। बल अधियाबाद।